नमस्कार, dhyeya ias के daily current affairs वीडियो कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज के इस कार्यक्रम में हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के 10 वर्ष पूरे होने पर इसके क्रियान्वयन से संबंधित मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं, साथ ही भारत के लिए इसके निहितार्थों पर भी बात करेंगे। चीन की महत्वाकांक्षी पहल belt and road initiative BRI की शुरुआत 2013 में की गई थी। इसका उद्देश्य दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य एशिया, खाड़ी क्षेत्र, अफ्रीका और यूरोप को भूमि और समुद्र के माध्यम से जोड़ने वाले मार्गों का एक नेटवर्क स्थापित करना है। आरंभ में यह वन बेल्ट वन रोड के रूप में जाना जाता था, लेकिन बाद में इस पहल का नाम बदलकर बीआरआई कर दिया गया। अपने आरंभ से लेकर अब तक बीआरआई चीन के वैश्विक प्रभाव का विस्तार करने का कार्य कर रहा है, जबकि कुछ अन्य लोगों का कहना है कि यह वैश्वीकरण को फिर से स्थापित करने और इसकी कमियों को दूर करने का चीन का प्रयास है। इसके तहत चीन बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए सहयोगी देशों को ऋण और वित्तीय सहायता प्रदान करता है। एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक ने चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग को बीआरआई के शुरुआती वर्षों में लाभ उठाने में सक्षम बनाया और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में रेनमिनबी को एक प्रमुख मुद्रा के रूप में स्थान भी दिलाया। इस पहल से नई आर्थिक व्यवस्था को आकार देने की चीन की महत्वाकांक्षा साफ दिखाई देती है। बीआरआई ने न केवल चीन को एक वैश्विक खिलाड़ी के रूप में स्थापित किया है, बल्कि राष्ट्रपति शी ने भी खुद को एक वैश्विक राजनेता के रूप में पेश किया है। बीआरआई के तहत चीन ने 150 से अधिक देशों के साथ 200 से अधिक सहयोग समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। इन समझौतों में चीन और उसके सहयोगी देशों के बीच निवेश 2013 से 2022 तक 380 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है। चीन के राष्ट्रपति का कहना है कि बीआरआई बड़े पैमाने पर वैश्विक बुनियादी ढांचे की कमी को दूर करने और वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करने का एक प्रयास है। यद्यपि बीआरआई से चीन को काफी लाभ हुआ है, लेकिन इसने शामिल देशों सहित भारत के समक्ष कई चुनौतियां उत्पन्न की है। इसके अलावा इसके कई पर्यावरणीय और सामाजिक प्रभाव भी है, जिसके कारण इसे आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। आइए अब इसकी चुनौतियों पर बात करें। चीन के द्वारा वितरित ऋण और परियोजना की अच्छी शुरुआत के बावजूद अक्सर चीनी अधिकारियों के बीच खराब समन्वय और निरीक्षण देखा जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप आदर्श परियोजना का चयन कम हो पाता है। नतीजतन चीन के लिए वित्तीय नुकसान और इसमें शामिल विकासशील देशों के लिए ऋण बोझ बड़ा है। बीआरआई परियोजनाओं में लगभग 89% ठेके चीनी कंपनियों के पास है, जिससे स्थानीय व्यवसायों को इन निवेशों से सीमित लाभ मिलता है।
उदाहरण के लिए, पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह में बीआरआई के निवेश ने स्थानीय मछुआरा समुदायों पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है। उनकी आजीविका में तेजी से गिरावट आई है और परियोजना से उन्हें कोई स्पष्ट लाभ नहीं हुआ। इसी प्रकार इंडोनेशिया में चीनी मजदूरों की वजह से स्थानीय लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। बीआरआई को ऋण जाल कूटनीति, पारदर्शिता की कमी और भारी ऋण शर्तों के लिए आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। श्रीलंका द्वारा अपने बंदरगाह हम्बनटोटा को चीनी कंपनी को 99 साल के पट्टे पर सौंपने का मामला ऐसा ही एक उदाहरण है। चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे CPEC को कभी चीन पाकिस्तान के बीच गहरी दोस्ती के प्रतीक के रूप में जाना जाता था। हालांकि अब यह जांच के दायरे में है। कई रिपोर्टों से संकेत मिला है कि चीन के पास ग्वादर बंदरगाह का 91% राजस्व है, जबकि पाकिस्तान को केवल 9% प्राप्त होता है। इन मुद्दों ने बीआरआई की प्रतिष्ठा को धूमिल किया है, विशेष रूप से विन विन सहयोग की अवधारणा को। इसके अलावा WWF की 2017 की एक रिपोर्ट के अनुसार बीआरआई परियोजनाओं के कारण महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र और प्रमुख जैव विविधता क्षेत्र जोखिम का सामना कर रहे हैं। एक अन्य उदाहरण में लाओस में सुपरफास्ट ट्रेनों और बांध निर्माण परियोजनाओं में अपर्याप्त मुआवजे और सूखे के कारण स्थानीय निवासियों को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। साथ ही लाओस पर चीन का लगभग 12.2 बिलियन डॉलर ऋण बकाया है। यह इसके सकल घरेलू उत्पाद का लगभग 65% है। बीआरआई ने कई भूराजनीतिक चिंताओं को बढ़ाया है, विशेष रूप से भागीदार देशों में महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे पर चीन के बढ़ते प्रभाव और नियंत्रण के बारे में। इन चिंताओं के कारण कुछ देशों ने इस पहल में अपनी भागीदारी का पुनर्मूल्यांकन किया है। हिंद महासागर में चीन की बंदरगाह विकास परियोजनाएं भारत के लिए भी सुरक्षा चिंताओं को बढ़ा रही हैं। नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और म्यांमार में चीन की बढ़ती उपस्थिति ने भारत के लिए चिंता बढ़ा दी है। आइए अब बीआरआई के क्या वैश्विक विकल्प है, इस पर चर्चा करें। बीआरआई के जवाब में विभिन्न देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने वैकल्पिक बुनियादी ढांचा परियोजनाएं शुरू की हैं। बाइडन प्रशासन ने build back better world B3W पहल की शुरुआत की है। इस पहल का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन, ऊर्जा सुरक्षा, स्वास्थ्य सेवा, डिजिटल प्रौद्योगिकी और लैंगिक समानता से संबंधित परियोजनाओं के लिए निजी पूंजी को आकर्षित करना है।
भारत ने संप्रभुता संबंधी चिंताओं और अस्थिर ऋण के कारण चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे CPEC का विरोध करते हुए भारत मध्य पूर्व यूरोप गलियारे imec के रूप में एक विकल्प प्रस्तावित किया है। यह महत्वाकांक्षी गलियारा भारत, पश्चिम एशिया और यूरोप को रेलवे, शिपिंग लाइनों, बिजली और डिजिटल बुनियादी ढांचे के माध्यम से जोड़ेगा। इसमें एक स्वच्छ हाइड्रोजन निर्यात पाइपलाइन की भी परिकल्पना की गई है। अंत में हम कह सकते हैं कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव अपने 10वें वर्षगांठ पर एक चौराहे पर खड़ा है, जहां एक तरफ इसने वैश्विक बुनियादी ढांचे की कमी को दूर करने और चीन को एक वैश्विक खिलाड़ी के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण प्रगति की है, वहीं इसे संप्रभुता, ऋणजाल, पर्यावरण और सामाजिक मुद्दों सहित काफ़ी चुनौतियों का भी सामना करना पड़ा है।